हेलो एवरीवन, vdo का एग्जाम कंप्लीट हो चुका है। सभी को पता है कि चार शिफ्ट में vdo का एग्जाम को कंडक्ट करवाया गया बोर्ड के द्वारा। तो वो सारे कैंडिडेट्स जिन्होंने पेपर दिए हैं, अब उनके मन में ये क्यूरियोसिटी है कि कट ऑफ कितनी रहेगी, जिसके बेसिस पर वो अपने आप को सेफ माने और मेंस की प्रिपरेशन स्टार्ट कर दे। तो चारों पेपर जो कंडक्ट करवाए गए बोर्ड के द्वारा, उसका डिटेल्ड एनालिसिस हमने किया है, answer key आपको प्रोवाइड करवाई है। अभी तो देखना ये, ये देखना होगा कि नॉर्मलाइजेशन होता है या नहीं होता है। अभी पटवार का जो, अ, एग्जाम हुआ था उसको लेकर के ये बोला गया है कि नॉर्मलाइजेशन होगा, तो उसके बेसिस पर ये माना जा सकता है कि vdo के एग्जाम में भी हो सकता है कि नॉर्मलाइजेशन हो, तो उसके वजह से भी जो कट ऑफ है वो थोड़ी वेरी कर सकती है। लेकिन अगर हम फर्स्ट व्यू के अकॉर्डिंग देखें तो वो सारे कैंडिडेट्स जिन्होंने 50 प्लस स्कोर किया है चारों पेपर में मिला करके, उनको लगता है कि 50 प्लस स्कोर मैं अपने शिफ्ट के पेपर में कर रहा हूँ, तो वो अपने आप को सिक्योर मान सकते हैं और मेंस की प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। आपको ये करना है कि आपको अपनी शिफ्ट के साथ में कि कौन सी शिफ्ट में आपका पेपर था, किस दिन आपका पेपर था और कितने नंबर आप स्कोर कर रहे हो, ये नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसको लेकर के हम कल डिटेल्ड एनालिसिस लेकर के आएंगे कट ऑफ को लेकर के, और उसमें डिस्कशन करेंगे कि हर कैटेगरी के बेसिस पर कि किस कैटेगरी में कितनी कट ऑफ जा सकती है। इसी तरीके की न्यूज़ के लिए, इन्फॉर्मेशन के लिए आप वोल्केनो RAS Academy channel के साथ में जुड़ सकते हैं। Okay, thank you.